नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel learn to earn by A K R. So friends, today would be discussing about IDBI bank के बारे में, जहां पर बैंक ने आज अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया। तो फ्रेंड चेक करेंगे रिजल्ट कैसा आया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड आईडीबीआई का भी प्राइस चल रहा है 90.51 का, one eight, one point eight six percent यहाँ पर उछाल देखने को मिल रहा है। तो चलिए चेक करते हैं रिजल्ट कैसा आया है। तो फ्रेंड रिजल्ट आपके सामने में है, जो भी नंबर हम लोग डिस्कस करेंगे फ्रेंड वो रहेगा करोड़ में। एंड यहाँ पर ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में कंपेरिजन होगा। ये आपका 2023 लास्ट ईयर का रिजल्ट है। कंपनी ने आज रिजल्ट अनाउंस किया है, ये मार्च क्वार्टर का है। तो फ्रेंड टोटल इनकम को चेक किया जाए तो देखिए टोटल इनकम यहाँ बताया जा रहा है। सो, अभी आया है लगभग सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, साढ़े सात हज़ार का है। लास्ट ईयर था सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, सात हज़ार सात सौ का था। तो देखिए सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड से गिर करके सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड में हो गया इसका टोटल इनकम। तो ईयरली बेसिस में गिरावट है। एंड क्वार्टरली बेसिस में देखिए आठ हज़ार के अराउंड में अप्रोक्सीमेटली आठ हज़ार या सात हज़ार नौ सौ पचपन से गिर करके सात हज़ार पाँच सौ सत्ताईस हो गया। तो यहाँ भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो टोटल इनकम में फ्रेंड गिरावट है ईयरली बेसिस में एंड क्वार्टरली बेसिस दोनों में, साल दर साल एंड क्वार्टरली बेसिस में। अब इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ, तो देखिए खर्च है 5424 का भी है, लास्ट ईयर था 4734। तो एक्सपेंस खर्च भी अच्छा खासा बढ़ा है साल दर साल। एंड क्वार्टरली बेसिस में एक्सपेंस में गिरावट देखने को मिल रही है, 5007 से 5400 हो गया। अब देखिए इस इनकम को एक्सपेंस से आप माइनस कीजिए, इस इनकम को एक्सपेंस से आप माइनस कीजिए तो आपका आ जाएगा ऑपरेटिंग प्रॉफिट, जो कि अभी है 2102। लास्ट ईयर था 3000, तो यानी देख सकते हैं साल दर साल यहाँ पर अच्छा खासा 3000 से गिर करके हो गया 2100 कंपनी का operating profit. And quarterly basis में भी देखिए यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। तो देखिए सेल्स में भी गिरावट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी गिरावट देखने को मिल रही है। अब कंपनी का प्रोविजनिंग को चेक करेंगे तो फ्रेंड प्रोविजनिंग जो रहता है देखिए वो अच्छा खासा उन्होंने नेगेटिव साइड में रखा है। तो ये चीज बहुत बढ़िया होगा कि कंपनी का प्रोविजनिंग जो रहता है बिल्कुल खत्म हो गया है। एंड लास्ट ईयर देखिए ये प्रोविजन 1193 का था, वो गिर करके देखिए माइनस में चला गया 443। एंड सिमिलरली आपका देख सकते हैं क्वार्टरली बेसिस में सेम सिचुएशन है। इस कारण से देखिए कंपनी का profit loss from ordinary activities जो है वो बढ़ करके 2545 हो गया। तो कंपनी का प्रॉफिट बढ़ गया प्रोविजनिंग में गिरावट होने के कारण। एंड ईयरली बेसिस में 1800 से बढ़ करके हो गया 2500, एंड, uh, इनका profit loss from ordinary activities and, uh, quarterly basis में भी देखिए यहाँ पर बढ़कर आ रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पर ये पॉजिटिव होगा कि कंपनी का प्रॉफिट जो रहता है वो बढ़ रहा है। अब देखिए नेट प्रॉफिट कंपनी का क्या है उसको जरा चेक कर लेंगे। तो देखिए बढ़ते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट को चेक करेंगे टैक्स माइनस करने के बाद। तो देखिए टैक्स का पार्ट यहाँ बताया जा रहा है, टैक्स को माइनस कीजिए तो आपका नेट प्रॉफिट आ जाएगा 1739 का भी है, लास्ट ईयर था 1234, यानी साल दर साल देखिए अच्छा खासा नेट प्रॉफिट बढ़कर आ रहा है। क्वार्टरली बेसिस में देखिए अच्छा खासा यहाँ पर, अ, जंप है वन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी, सोलह सौ पचपन से वन थाउजेंड सेवन थर्टी नाइन होगा। तो ईयरली एंड क्वार्टरली बेसिस में नेट प्रॉफिट में जंप देखने को मिल रहा है। अब फ्रेंड एक और इंपॉर्टेंट चीज है, कंपनी का हम लोग चेक कर लेते हैं, अ, ईपीएस क्या है। तो देखिए ईपीएस 1.61 का भी है, लास्ट ईयर था one point one four, one four, यानी ईयरली बेसिस साल दर साल बढ़कर आ रहा है। क्वार्टरली बेसिस में भी देखिए 1.55 से बढ़कर के 1.61 हो गया।
ईपीएस। अब आगे बढ़ते हैं, चेक कर लेते हैं कंपनी का एनपीए को चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर एनपीए को चेक कीजिएगा तो देखिए 3.87 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 5.05, यानी एनपीए में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। एनपीए का मतलब हो जाता है फ्रेंड नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली बेसिस में भी देखिए एनपीए यहाँ पर गिर कर आ रहा है, तो क्वार्टरली एंड ईयरली बेसिस दोनों में एनपीए में गिरावट है, एसेट क्वालिटी में सुधार देखने को मिला, तो ये भी एक पॉजिटिव चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है। परसेंट ऑफ नेट एनपीए भी चेक करेंगे तो 0.23 का भी है, लास्ट ईयर था 0.44, तो यहाँ भी गिरावट है। एनालाइज होता है कि इस, इसका रिजल्ट कैसा था। फ्रेंड रिजल्ट जो रहता है वो सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के ऊपर, बिकॉज देखिए कंपनी का सेल्स में गिरावट है एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट में गिरावट है। कंपनी अभी प्रॉफिटेबल क्यों हुई है, उसके पीछे रीजन क्या है, प्रोविजनिंग। तो अब ये है कि मार्केट इसको कैसे रिएक्ट करता है। तो मैं इस जगह पर क्या करूंगा, 95 के ऊपर ब्रेकआउट होगा तभी मैं यहाँ पर कोई बाई ट्रेड इनिशिएट करूंगा और नीचे में हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 80 करोड़ में। तो देखिए ये इस रेंज को ब्रेकआउट होना बहुत जरूरी है, रेंज टूटेगा तो अच्छा खासा मूव देखने को मिलेगा। तो अबव 95 यहाँ पर ब्रेकआउट है, स्टॉप लॉस हमारा 80 का रहेगा। तो फ्रेंड ये था complete update regarding IDBI bank. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.